English के जो Pairs Of Words हमने शुरू किए हैं, आज हमारी दूसरी वीडियो है। पिछली वीडियो में हमने पांच Pairs Of Words सीखे थे, आज हम मज़ीद पांच Pairs Of Words सीखेंगे। हमारे साथ पहला है इफेक्ट। इफेक्ट बतौर वर्ब इस्तेमाल हुआ है, असर करना। The change in climate यानी आबो हवा में तब्दीली, अफेक्टेड उसने असर किया है his health उसकी सेहत पर, यानी आबो हवा में तब्दीली ने उसकी सेहत पर असर किया है। इफेक्ट ई के साथ जब आएगा बतौर noun होगा असर। दी मेडिसन दवाई had a very good effect एक अच्छा असर है ऑन his illness उनकी बीमारी के ख़िलाफ़, यानी बीमारी के उनकी जो बीमारी थी उनकी बीमारी के ख़िलाफ़ दवाई ने बहुत अच्छा असर किया था। The medicine had a very good effect यानी दवाई ने बहुत अच्छा असर किया था ऑन his illness उनकी बीमारी के ख़िलाफ़। एयर, एयर का मतलब है हवा। वी can not live हम ज़िंदा नहीं रह सकते विदाउट एयर हवा के बगैर। लाइव का मतलब है ज़िंदा रहना, यानी वी can not live हम ज़िंदा नहीं रह सकते विदाउट एयर हवा के बगैर। एयर, एयर का मतलब है वारिस। दी एयर्स जो वुरसाते डिवाइडेड द प्रॉपर्टी उन्होंने मालो दौलत को तकसीम किया अमांग देमसेल्व्स अपने दरमियान, यानी वुरसा ने विरासत की माल को अपने दरमियान में तकसीम किया। आगे हमारे साथ है इल्यूजन। इल्यूजन का मतलब है हवाला या इशारा। His essay is full of literary allusions यानी उनकी जो मजमून नवीसी है वो ख्वांदगी के हवालों के हवाले से मुकम्मल है, यानी जो लिटरेसी इल्यूजन है उस हवाले से मुकम्मल है, फुल है। इल्यूजन आई के साथ जब लिखूंगे धोखा या नज़र का फरेब। She is under the illusion वो इस फरेब में है that he loves हर के वो उनसे मोहब्बत करता है, यानी she is under the illusion वो इस धोखे में है that he loves हर के वो उनसे मोहब्बत करता है। ए के साथ लिखूंगे तो हवाला या इशारा, आई के साथ लिखूंगे तो धोखा। एल्टर, जो एल्टर का लफ्ज़ है कुर्बान गाह को हम बोलते हैं, दरमियान में जब ए आएगा A L T A R, altar का मतलब है कुर्बान गाह। The goat was brought यानी जो बकरा था उसको लाया गया टू दी एल्टर कुर्बानगाह को, यानी कुर्बानगाह की तरफ लाया गया, बकरे को कुर्बानगाह की तरफ लाया गया। एल्टर, एल्टर का मतलब है तब्दील करना। I have to alter my program, यानी मैं अपना प्रोग्राम तब्दील करना चाहता हूँ या मुझे अपना प्रोग्राम, जो मेरा प्रोग्राम है वो तब्दील करना है। एंजल, एंजल का मतलब है फरिश्ता। जब ई एल जी के बाद ई आएगा और उसके बाद एल आएगा तो एंजल, एंजल हम फरिश्ते को बोलते हैं। एंजल्स आर इनविजिबल, फरिश्ते दिखाई नहीं देते। टू ह्यूमन आई, इंसानी आंखों। एंजल्स फरिश्ते आर इनविजिबल दिखाई नहीं देते। टू ह्यूमन आई, इंसानी आंखों। ट्रायंगल, एंगल का मतलब है जाविया। ए ट्राई एंगल एक जो मुसल्लस होता है, हैज़ थ्री एंगल्स, उनके तीन जाविये होते हैं। अब ये एक में इस तरह लाइन खींचता हूँ, ये इस तरह, ये जो इनका कोना होता है यहाँ पे जाविया बनता है। ये मैथ्स में इस हवाले से हम डिटेल से सीखेंगे। एक एंगल होता है जी के बाद एल ई लगाने से और जी के बाद ई एल लगाने से फरिश्ता यानी एंजल बन जाएगा। हमारे साथ जो पहला लफ्ज़ था एडवाइस, इफेक्ट, इफेक्ट का मतलब है असर करना। जब ए के साथ लिखोगे तो वर्ब आएगा असर करना। और आगे हमारे साथ था ई के साथ इफेक्ट, असर बतौर noun आएगा। एयर, एयर का मतलब है हवा और एयर का मतलब है वारिस। इल्यूजन, इल्यूजन ए के साथ लिखोगे तो हवाला या इशारा कहलाएगा। आई के साथ लिखोगे तो इल्यूजन धोखा, नज़र का फरेब। एल्टर ए के साथ ए एल टी के बाद ई ए आर लिखोगे तो कुर्बान गाह को बोलेंगे और टी के बाद ई आर लिखोगे तो तब्दील करना, एल्टर तब्दील करना। एंजल जी के बाद ई एल लिखेंगे तो फरिश्ता, इसका मतलब होगा फरिश्ता, और जी के बाद एल ई लिखेंगे तो जाविया बनेगा, यानी एंगल जाविया, एंजल फरिश्ता। एल्टर तब्दील करना, एल्टर कुर्बानगा, इल्यूजन धोखा, इल्यूजन हवाला या इशारा। तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। शुक्रिया।